भारत का सिस्टम जो है वो पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन पर आधारित है, जिसमें PRIME MINISTER के पास एग्जीक्यूटिव की शक्तियां होती हैं। भारत के प्रधानमंत्री को इलेक्शन से लोगों से सीधे सीधे वोट देने के बजाय भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा नॉमिनेट किया जाता है। इसके बजाय देश के प्रधानमंत्री का चुनाव जो है वो PoliticalParties के लीडर की लोकसभा की मेजोरिटी की जीत के साथ होता है। भारत के प्रधानमंत्री को अपॉइंट किया जाता है भारत के प्रेसिडेंट के द्वारा और प्रधानमंत्री को जो है वो मेजोरिटी लोकसभा के मेंबर्स को सपोर्ट करना चाहिए। हालांकि वह हर पांच साल में जनता द्वारा लोकतांत्रिक तरीकों से चुने जाते हैं। प्रधानमंत्री के पास सोलो अथॉरिटी और अपॉइंटमेंट होते हैं, जिसकी मदद से वह किसी भी काउंसिल के मेंबर और मिनिस्टर्स को हटा सकते हैं। वैसे ही उनके पास असाइनमेंट रोल्स भी होते हैं जो वह किसी भी इलेक्टेड गवर्नमेंट को दे सकते हैं। कमेटी जिम्मेदार होती है लोकसभा के लिए आर्टिकल 75 के तहत। वहीं पर वह प्रेसिडेंट की मदद करती है एग्जीक्यूट करने के लिए लोकसभा के फंक्शंस को। फिर भी अथॉरिटी की एडवाइस जो है वो इन्फोर्सेबल होती है भारत के संविधान के आर्टिकल 74 के मुताबिक। पर भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए भी कुछ कंडीशंस है, जैसे कि वह भारतीय सिटीजन होना चाहिए और जो प्रधानमंत्री बनना चाहता है उसे रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए लोकसभा का जो लोअर हाउस है लोगों का, या तो राज्यसभा का जो हायर हाउस है लोगों का। हालांकि लोकसभा का जो एक्टिव मेंबर है जो प्रधानमंत्री के पद के लिए नॉमिनेट हुआ है उसे कम से कम 25 साल तक का होना चाहिए। वहीं पर राज्यसभा में उसकी उम्र जो है 5 साल बढ़ जाती है, मतलब कि 30 साल तक का होना चाहिए जो नॉमिनेट हुआ है प्रधानमंत्री के पद के लिए। प्रेसिडेंट के पास एक नया प्रधानमंत्री नियुक्त करने की शक्ति होती है जो मेंबर नहीं होता किसी भी पार्लियामेंट के हाउस का। हालांकि चुने हुए कैंडिडेट को लोकसभा या फिर राज्यसभा में इलेक्ट हो जाने के बाद 6 महीने के लिए अपनी सर्व देनी पड़ती है और वो कंटेंडर उस पॉलिटिकल पार्टी और अलायंस से जुड़ा होना चाहिए जिसको सबसे ज्यादा वोट्स मिले लोकसभा में पब्लिक से। और जो नॉमिनी है उसके पास भारतीय कैबिनेट, गवर्नमेंट सर्विस और किसी भी स्टेट गवर्नमेंट के प्रॉफिट मेकिंग पोजीशन नहीं होनी चाहिए। और कुछ फंक्शंस और शक्तियां होती है प्रधानमंत्री से जुड़ी हुई, जैसे कि भारत का जो प्रेसिडेंट होता है वो अपॉइंट करता है कैबिनेट के मिनिस्टर्स को प्रधानमंत्री के रिकमेंडेशंस पर। और जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं प्रधानमंत्री जो है वो बस 5 साल के लिए अपने ऑफिस में रह सकता है। हालांकि प्रधानमंत्री जो है वो तब तक अपने ऑफिस में बना रह सकता है जब तक लोकसभा में उसके पास मेजोरिटी के वोट्स है। और वहीं भी लोकसभा की मेजोरिटी पार्टी जो है वो अपना सपोर्ट और कॉन्फिडेंस खो देते हैं तो फिर उनका कार्यकाल समाप्त हो सकता है। प्रधानमंत्री चुनते हैं कि उनका कौन सा मिनिस्टर कौन से डिपार्टमेंट को संभालेगा। वहीं भी प्रधानमंत्री के पास एक और अथॉरिटी होती है जिसकी मदद से वह किसी भी मिनिस्टर के असाइन पोजीशन को मॉडिफाई कर सकते हैं और वे मिनिस्टर के कैबिनेट में मीटिंग करते हैं और उनकी देखरेख करते हैं। और प्रधानमंत्री के पास एक और अथॉरिटी होती है जिसकी मदद से वह किसी भी डिसीजन को मॉडिफाई कर सकते हैं जो उनको लगता है एकदम फिट है। विवाद या संघर्ष की स्थिति में प्रधानमंत्री किसी अन्य मंत्री को पद छोड़ने के लिए कह सकता है या राष्ट्रपति से उसे हटाने का आग्रह कर सकता है। और अंत में प्रधानमंत्री के अंडर में आने वाले जितने भी मिनिस्टर्स होते हैं उनके काम और ड्यूटी पर वह खुद सुपरविजन और कोऑर्डिनेट करते हैं। लोकसभा के जितने भी मेंबर होते हैं उन्हें इलेक्ट किया जाता है अडल्ट यूनिवर्सल सफरेज की मदद से, जो है a first past the post electoral system, ताकि वो रिप्रेजेंट कर पाए अपने रिस्पेक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंसीज। और फिर बिल्कुल प्रधानमंत्री की तरह लोकसभा के जो 543 मेंबर्स होते हैं जो इलेक्ट होते हैं वो 5 साल के लिए आते हैं और अपनी गवर्नमेंट बनाते हैं, जैसे कि BhartiyaJantaParty या तो IndianNationalCongress। वहीं भी भारत में ऐसी आज 26 PoliticalParties है जिनके बीच में गठबंधन हुआ है ताकि वो बीजेपी के खिलाफ लड़ पाए और जीत पाए और रूल कर पाए। भारत में IndianNationalCongress के द्वारा इन्हें चलाया जा रहा है। और इन सभी चीजों के साथ किसी भी देश का एक प्रधानमंत्री जो है वो इलेक्ट होता है। आज भारत 140 करोड़ लोगों की पॉपुलेशन के साथ इस दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, पर वहीं भी 30 करोड़ से भी ज्यादा लोग ऐसे हैं जो आज भी वोट नहीं देते। और 2019 के इलेक्शंस के मुताबिक तकरीबन 67.1% लोगों ने तो वोट दिए थे, पर बाकी के लोगों ने वोट दिए ही नहीं थे।
2019 के इलेक्शन के वोट्स के मुताबिक बीजेपी को 37.7% वोट्स मिले थे, आईएनसी को 19.7% वोट्स मिले थे, एआईटीसी को 4.1% वोट्स मिले थे, बीएसपी को 3.7% वोट्स मिले थे और वाईएसआरसीपी को 2.6% वोट्स मिले थे और दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज को 32.2% वोट्स मिले थे। और 2019 में 37.7% की वोट परसेंटेज के साथ मेजोरिटी में बीजेपी जो थी वो जीत गई थी और उन्होंने 2019 से 2024 तक रूल किया था। और बीजेपी इस समय भारत के इन सभी स्टेट्स में रूल कर रहे हैं: उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ और सिक्किम और सारे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स भारत के। और वहीं भी कांग्रेस भारत के हिमाचल प्रदेश, पंजाब, दिल्ली, झारखंड, तेलंगाना, कर्नाटका और तमिलनाडु में रूल कर रहे हैं।